नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 8 अप्रैल 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दो आर्टिकल्स हैं, एक तो रहेगा अभी रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा एक रूल डिसाइड किया गया है, या फिर ये कह दो कि एक फैक्ट चेक बॉडी स्टैब्लिश करने की बात की गई है, जिसमें ये कहा देखा जाएगा कि ऑनलाइन कंटेंट जो भी शेयर होते हैं सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज पे, तो वो कितने सच हैं, ठीक है, तो उनको रेगुलेट करना, उनको बैन करना, उससे संबंधित ये आर्टिकल है, इसीलिए बोल रहा है IT miss rules. दूसरा आर्टिकल हम देखेंगे कार्टोग्राफिक डिसीव, that means आप ये डिस आ, मतलब एक तरीके से चाइना की तरफ से जिस तरीके से मैप रिलीज़ कर कर के और आसपास के टेरिटरी को खुद की बताना, वो एक पैटर्न चल चुका है, उसी को हम डिस्कस करेंगे। तो दो आर्टिकल्स हैं, दोनों को देखते हैं। फर्स्ट आर्टिकल है IT miss rules. देखो, सवाल यह है कि गवर्नमेंट के द्वारा क्या ऐसी कोई फैक्ट चेक यूनिट स्टैब्लिश करनी चाहिए जो कि गवर्नमेंट के खिलाफ ही दिए हुए स्टेटमेंट को चेक करे, क्योंकि अभी रिसेंटली जैसे एक बीबीसी ने एक अपनी डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ की थी गुजरात 2002 के जो वायलेंस आउटब्रेक हुए थे, उस टाइम पे चीफ मिनिस्टर नरेंद्र नरेंद्र मोदी हुआ करते थे, तो उन उस डॉक्यूमेंट्री के खिलाफ में अपनी तरफ से स्टेटमेंट रिलीज़ किया गया था कि ये डॉक्यूमेंट्री बिल्कुल गलत है या फिर इस तरीके से स्टेटमेंट इनको रिलीज़ नहीं करनी चाहिए, इसको बैन करो। तो इस तरीके से सवाल ये उठता है कि फेक, फॉल्स और मिसलीडिंग न्यूज़ अगर कोई शेयर करे तो उसको चेक करने के लिए क्या गवर्नमेंट को कोई ऐसी अथॉरिटी स्टैब्लिश करनी चाहिए, ये कोई ऑटोनॉमस बॉडी का काम होना चाहिए ये कि भाई कौन सी चीज़ सही है कौन सी गलत है, है कि नहीं। तो यहाँ पर सवाल ये आ रहा है कि एग्जीक्यूटिव्स अगर ऐसी कोई बॉडी स्टैब्लिश करते हैं और एग्जीक्यूटिव्स को अगर क्रिटिसाइज़ करने से संबंधित कोई भी न्यूज़ अगर रिलीज़ होती है तो वह जो बॉडी स्टैब्लिश की जा रही है वो अगर किसी न्यूज़ को जो कि गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ कर रही है उसको अगर स्टक डाउन करे तो फिर उनकी अकाउंटेबिलिटी कौन फिक्स करेगा। तो एडिटर मेन यहीं पे यही कंसर्न बता रहा है। अभी क्या है, ministry of electronics and information technology के द्वारा थर्सडे को इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021 में जो है अमेंडमेंट किए गए हैं और उसमें एक फैक्ट चेक बॉडी स्टैब्लिश करने की बात की है, और वो भी किसके द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। और वो फैक्ट चेक बॉडी क्या करेगी कि सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन अगर इनएक्यूरेट या गलत मिलती है तो उसको ये फैक्ट चेक बॉडी हटा देगी।
अब ये यहाँ पर सवाल ही आता है कि फैक्ट चेक, फैक्ट चेक या फिर ये जो, अ, फेक न्यूज़ को आइडेंटिफाई करने का जो बात है उसमें कंसर्न भी किसको लिया गया है, सेंट्रल गवर्नमेंट को। तो बोले ये तो खुद ही खुद के द्वारा रेगुलेशन करने की बात कर दी, ठीक है, इसकी बजाय एक न्यूट्रल बॉडी से करवाओ तो एक ठीक बात भी रहे। तो इस चीज़ को लेकर के यहाँ पर कंसर्न बताए जा रहे हैं। जनवरी में भी 2023 में गवर्नमेंट ने इसी तरीके का एक, अ, प्रपोजल दिया था प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो को, पीआईबी को, कि आप इस तरीके से ऑनलाइन इंटरमीडियरीज पे, जैसे यूट्यूब, फेसबुक, ये ट्विटर, इन पे कोई भी ऐसी न्यूज़ शेयर हो रही है जो कि फेक है तो आप उसको हटवाओ, ठीक है, उसके लिए आप काम करो। पर उस प्रपोजल के बारे में अभी इन रूल्स में कोई प्रोविज़न नहीं है। यहाँ पर बस ये बोल दिया कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021 के अंडर में एक फैक्ट चेक बॉडी जो है स्टैब्लिश की जाएगी, जो कि ये देखेगी कि गवर्नमेंट के खिलाफ में कोई भी गलत न्यूज़ तो नहीं फैला रहा है, और अगर फैलाएगा तो उसको फिर हटा दिया जाएगा। अब देखो फेक न्यूज़ की अगर बात करें तो fake news no doubt problem है, ये सच्ची बात है, क्योंकि अभी रिसेंटली एक वीडियो रिलीज़ हुआ था जिसमें ये था कि माइग्रेंट्स पे अटैक किया गया, ठीक है, माइग्रेंट्स पे अटैक हुआ है, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा एक पैनिक क्रिएट हो गया था, ल-, मतलब वायलेंस आउटब्रेक होने के सिचुएशन बन गई थी, ठीक है। तो फिर इन्वेस्टिगेट होने के बाद में पता पड़ा कि वो वीडियो फर्जी था, फेक था। तो बोला इस तरीके के वीडियोस को कोई बनाता है, इस तरीके की इन्फॉर्मेशन कोई फैलाता है, उनको तो देखो कानून की, कानून के तहत कड़ी से कड़ी कार्रवाई के तहत उनको ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा मिल सके, जित वो कार्रवाई होनी चाहिए उनके खिलाफ में। Fake news no doubt problem create करती है, पर यहाँ पर एडिटर एक ही चीज़ बोलना चाह रहे हैं कि गवर्नमेंट अपने हिसाब से एक बॉडी क्रिएट कर रही है, तो ये डिस्क्रिशनरी पॉइंट हुआ कि नहीं, गवर्नमेंट अपने मन में आएगी उस गौर-, उस इन्फॉर्मेशन को, न्यूज़ को तो कंटिन्यू करेगी, मन में आएगी उस न्यूज़ को स्ट्रक डाउन करवा देगी। तो बोले एक तो ये प्रॉब्लम है, इसको क्या बोला, फ्रॉट विद पेरिल्स। इसका मतलब कि आने वाले समय में ये बहुत ज़्यादा घातक साबित हो सकता है, जिसमें एक पब्लिशर, न्यूज़ पब्लिशर है या जर्नलिस्ट है या एक रीडर है जो कि सोशल मीडिया के थ्रू न्यूज़ एक्सेस करते हैं, न्यूज़ स्प्रेड करते हैं, बोले उनके ऊपर आपने ये लगाम लगा दी। तो एक तरीके से freedom of speech and expression पे आप रेगुलेट ज़्यादा कर रहे हो, ठीक है। फिर आगे बताया जा रहा है कि Shreya Singhal versus, Shreya Singhal versus Union of India case है, ठीक है, उसमें section 69 A information technology act का सेक्शन 69 ए है, उसके अंडर में गवर्नमेंट को रेस्ट्रिक्ट भी किया गया है और गवर्नमेंट की कुछ कंडीशंस भी डिफाइन की गई है कि किस केस में किसी भी मटेरियल को, ऑनलाइन कंटेंट को हटाया जा सकता है। मतलब ये कि श्रेया सिंघल केस में सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कहा कि भाई section 69 A of information technology act, इसके बेसिस पे गवर्नमेंट जो है वो ऑनलाइन कंटेंट को हटा, हटवा सकती है, पर उसमें भी कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं। पर ये जो गाइडलाइन है श्रेया सिंघल केस की, इस गाइडलाइन को साइड किया कि नहीं गवर्नमेंट ने अपनी खुद की ही एक बॉडी स्टैब्लिश करके, नहीं तो वो कंडीशन, वो रेस्ट्रिक्शंस वो फॉलो करके फिर डिसीजन लिया जाता। पर अब क्या पॉइंट हो गया डिस्क्रिशन का, क्योंकि फा-, जो फैक्ट चेकिंग बॉडी कॉन्स्टिट्यूट की जा रही है वो एक्सक्लूसिवली गवर्नमेंट के रेगुलेशंस के बेसिस पे है, गवर्नमेंट के रूल्स के बेसिस पे है। तो यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट का ये जो पॉइंट है ये कहीं ना कहीं नलीफाई हो गया। एक तो ये पॉइंट है यहाँ पे। इसके अलावा जो न्यू अमेंडमेंट अभी रिलीज किया गया है I T रेगुल-, I T rules 2021 में, उसमें देखो ये कहा गया है कि सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज जैसे फेसबुक है, ट्विटर है, इन पे अगर कोई भी ऐसा कंटेंट आ गया जो कि एक तरीके से फेक या फिर, अ, फॉल्स है, उस कंटेंट को फेसबुक और ट्विटर इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो रिमूव करे। और जिस भी यूआरएल से वो कंटेंट शेयर किया जा रहा है, मतलब मान लो कि कोई भी वेब एड्रेस है, वहाँ से जो कंटेंट इशू किया जा रहा है और उसको अगर कंटेन करने में फेल हो जाती है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, तो उनको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को सेफ हार्बर का जो प्रोटेक्शन मिला हुआ है सेक्शन 79 ऑफ IT act, वो ख़त्म हो जाएगा। अब इसमें दो तीन चीज़ें आ रही है, वो देखते हैं। सबसे पहले तो सेफ हार्बर का मतलब क्या है। देखो इसमें क्या है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के बेसिस पे जो भी सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज ऑपरेट करती हैं उनको सेक्शन 79 के बेसिस पे एक प्रोटेक्शन मिली हुई है कि अगर कोई भी यूज़र अपना अकाउंट बना करके और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स में कोई भी कंटेंट शेयर करता है तो उस केस में उस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी कि वो कंटेंट कैसा है, सही है, गलत है, या फिर उसके खिलाफ में कोई कार्रवाई होनी चाहिए उस कंटेंट के खिलाफ, क्योंकि वो तो केवल प्लेटफॉर्म अवेलेबल करा रहे हैं, कंटेंट शेयर करने का काम तो उस यूज़र का है, तो सजा उस यूज़र को मिलेगी ना कि सोशल मीडिया इंटरमीडियरी को। तो ये हो गया सेफ हार्बर का प्रोविज़न। अब यहाँ पर क्या कर दिया गया है कि मान लो ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स या, या सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज हैं, ये फेक न्यूज़ को प्रमोट करने वाले इंडिविजुअल्स के अकाउंट को ब्लॉक करना, यूआरएल को ब्लॉक करना या उस न्यूज़ को हटाना, इनमें अगर फेल हो जाते हैं तो ये सेफ हार्बर का जो प्रोविज़न है ये उनके लिए काम नहीं करेगा, ये हटा दिया जाएगा। इसका मतलब कि कल को ना अगर कोई भी, अ, न्यूज़ शेयर की जाती है फेसबुक पे और वो न्यूज़ अगर फेक है या फॉल्स है तो उस केस में फेसबुक और ट्विटर के खिलाफ में गवर्नमेंट कार्रवाई कर देगी। ये नहीं देखेगी section 79 of information technology act के अंडर में वो सेफ हार्बर का प्रोटेक्शन उनको मिला हुआ है, तो ये खत्म हो जाएगा। अब इससे क्या होगा कि कोई भी इंडिविजुअल गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को लेकर के अगर कंफर्टेबल नहीं है तो वो अगर अपनी ओपिनियन शेयर करना चाहे तो उसको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज को क्या कह दिया कि भाई आपको ऐसा काम करना ही है। ठीक है, तो इस तरीके से दो कंसर्न्स यहाँ पे रेज किए जा रहे हैं। एक तो कंसर्न हो गया कि श्रेया सिंघल वाला केस है, उसमें सेक्शन 69 ए जो है उसके लिए restrictions and condition supreme court की गाइडलाइंस के बेसिस पे है, दूसरा, सेक्शन 79 ऑफ आईटी एक्ट की बेसिस पे बात करें तो सेफ हार्बर का जो प्रोविजन है वो आप विड्रॉ करने की बात कर रहे हो, तो उस केस में अब फेसबुक और ट्विटर जैसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वो इस तरीके से कोई भी न्यूज़ या फिर कंटेंट को शेयर ही नहीं होने देंगे जो कि कहीं पे क्रिटिसिज्म कर रहा हो, क्योंकि आपने यहाँ पर इस तरीके के सिस्टम की तैयारी कर दी है जहाँ पर गवर्नमेंट ही डिसाइड करेगी क्या सही है क्या गलत है। तो ये दो चीज़ों को लेकर के कंसर्न यहाँ पर एडिटर शो कर रहे हैं। फिर बात आती है रिसेंट कुछ स्टेटमेंट एंड वर्डिक्ट्स की। तो देखो मद्रास कोर्ट में एक केस है जिसका नाम है T M Krishna versus Union of India. एक बॉम्बे हाई कोर्ट का केस है जिसका नाम है Aegis promotion of nineteen one media private limited and others versus Union of India. तो इस, इन दोनों केसेस में क्या कह दिया कि ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है ना, ओवर द टॉप, ये जो हमारे यूट्यूब हो गया या फिर नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजॉन प्राइम हो गया या कोई भी डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म है, बोलो वहाँ पर गवर्नमेंट किस तरीके से रेगुलेट कर सकती है, उसके लिए एक तरीके की आप कह दो, कह दो कि होल्ड लगा दिया कि भाई आप इतना एक्सेस में रेगुलेट क्यों कर रहे हो ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को। उनको फ्रीडम है, वो अगर कोई भी कंटेंट शेयर कर रहे हैं तो इमेजिनेशन बेसिस पे कर रहे हैं, भाई सीधी सी बात है, स्टोरी खुद बनाते हैं अपने हिसाब से वो शेयर करते हैं, तो बोला ओवर रेगुलेशन नहीं होना चाहिए। तो इन चीज़ों को भी तो ध्यान देना चाहिए। वैसे बोलने को तो गवर्नमेंट की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया गया है कि अगर किसी भी इंडिविजुअल के दिमाग में कोई डाउट है, है ना, उन और किसी भी इंडिविजुअल को ये लगे कि हाँ जी ये जो रूल्स हैं इनको मिसयूज़ किया जा सकता है, तो वो अपने प्रॉब्लम्स को गवर्नमेंट को भेजे, डेफिनेटली उनको एड्रेस किया जाएगा, ठीक है। पर जिस तरीके का माहौल बन रहा है ना, जिसमें जो ओपोजिशन है, कोई भी डिसेंट शो करता है, ओपोजिशन जो है उन पार्टीज वो डिसेंट है, इनको आप लगातार रोकने की कोशिश कर रहे हो, इस तरीके के कानून बना रहे हो जहां पर कोई भी गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज ही नहीं कर सकता, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में कमियां हैं वो ही हाईलाइट नहीं कर सकता, गवर्नमेंट के सिस्टम में जो कमियां हैं वो नहीं हाईलाइट कर सकता। तो इस केस में माहौल ही ऐसा है कि कहीं ना कहीं इस, इस फैक्ट चेक यूनिट को जो स्टैब्लिश करने की बात की है उसका भी मिसयूज़ हो सकता है, ठीक है। जबकि डिफरेंट जुडिशियल वर्डिक्ट्स के बेसिस पे देखें या गाइडलाइंस के बेसिस पे देखें तो गवर्नमेंट को अपने लिमिट्स में रहने के लिए गाइड किया गया है। तो यहाँ पर ये कुछ कंसर्न्स हैं, ठीक है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को लेकर के कि आईटी को रेगुलेट करने के लिए गवर्नमेंट क्या-क्या काम कर रही है, जिसको लेकर के क्या-क्या इश्यूज हो सकते हैं, ठीक है। और वैसे देखा जाए तो अगेन वही आर्टिकल 19, ठीक है, freedom of speech and expression, वही आता है इसमें भी, ठीक है। तो ये एक आर्टिकल हो गया अपना। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है चाइना की तरफ से जो धोखे दिए जाते हैं मैप इशू कर करके, जिसको हम बोल रहे हैं बोल रहे हैं कार्टो कार्टोग्राफिक डिसीव, ठीक है। तो इसमें क्या है देखो, एक तो क्या है कि चाइना ने 1962 पे टू में इंडिया पे अटैक किया था, आपको पता है, ठीक है। तो उस टाइम पर ये जो एरिया है, ओके, अक्साई चिन वाला एरिया, ये चाइना ने ऑक्यूपाई कर रखा है और चाइना वहाँ पर अपना एडमिनिस्ट्रेशन चला रहा है और इंडिया इसको क्लेम करता है कि ये जी हमारा है। दूसरी तरफ अरुणाचल प्रदेश जो आज के टाइम पे इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है, था और रहेगा, तो इस केस में अरुणाचल प्रदेश को एक हिस्से को, ये वाला पोर्शन जो है मैक्सिमम अरुणाचल प्रदेश को चाइना ये कहता है कि ये तिब्बत का सदर्न पोर्शन है, और तिब्बत जैसे कि हमें पता है कि चाइना ने एनेक्स कर रखा है, तो बोले ये एरिया भी चाइना का ही पार्ट बन गया। तो इस चीज़ को, इस एरिया को लेकर के भी डिस्प्यूट चलते रहते हैं। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो यहाँ पर अक्साई चिन या फिर आपको लद्दाख वाला रीजन और इधर अरुणाचल प्रदेश वाला रीजन, इसको लेकर के चाइना ने अभी मतलब लद्दाख वाले रीजन में तो अक्साई चिन को तो कैप्चर कर रखा है, गलवान वैली इंसिडेंट है वो हुआ ही था रिसेंट, और अभी चाइना का एक और मैप रिलीज हुआ है जिसमें अरुणाचल प्रदेश के जो बॉर्डर एरियाज में गांव बसे हुए हैं उन गांवों को अपने मैप में दिखाया है चाइना ने। तो ये जो चीज़ है ये चाइना बहुत बार कर चुका है पहले भी, हमें बस अलर्ट रहना है। 1962 वॉर हुआ था, उसके पहले भी चाइना ने इस तरीके के स्टेटमेंट्स रिलीज़ किए थे, पर उस टाइम पर गवर्नमेंट जो थी उन्होंने इतना ज़्यादा अटेंशन पे नहीं किया। हिंदी चीनी भाई भाई का जो माहौल था उसके चक्कर में चाइना को बिल्कुल भी अटेंशन नहीं पे की, और फिर नुकसान क्या हुआ, चाइना ने हम पे अटैक किया और ये एरिया चाइना खा गया, ठीक है, और आज उसी के हाथ में है। फिर बात आती है कि हम अगर देखें कि चाइना अगर इस एरिया के गांवों को खुद क्लेम करता है कि हाँ जी अरुणाचल प्रदेश का जो पोर्शन है वो हमारा है, तो यहाँ पर राइटर, हम देखेंगे अभी आर्टिकल में, राइटर ये बोल रहे हैं कि चाइना के साथ में अगर कोई भी आना जाना होता है ना, मतलब तिब्बत के जो लोग हैं अगर वो आना जाना करते भी हैं इंडिया में तो वो सिक्किम के थ्रू करते हैं। तो ऐसे में आप कैसे बोल सकते हो कि तिब्बत का सदर्न पोर्शन हुआ करता था अरुणाचल प्रदेश, समझ रहे हो? क्लेम कर रहा है ना चाइना कि तिब्बत हमारा है तो तिब्बत का ही सदर्न पोर्शन है अरुणाचल प्रदेश, तो इसके एविडेंसेस भी तो चाहिए अगर आप हिस्टोरिकली भी देखो। जबकि तिब्बत के लोग अगर कभी भी इंडिया में आए हैं या कहीं भी भी गए हैं तो उनका एक्सेस करने का जो तरीका है वो सिक्किम के थ्रू रहा है, ना कि अरुणाचल के थ्रू। तो ऐसे में आप इस तरीके से क्लेम नहीं कर सकते हो। दूसरा, जिस टेंडेंसी के साथ में अभी कंटिन्यू किया जा रहा है, ठीक है, 1900 के बाद से अगर देखें तो अरुणाचल प्रदेश के दो तीन नाम हो चुके हैं। पहले तो एन ई T T, ठीक है, फुल फॉर्म थी north eastern N E F T, sorry हाँ एन ई एफ टी, इसका फुल फॉर्म था north eastern frontier track, frontier tract, ये बोला गया था किसको? अरुणाचल प्रदेश को। फिर इसका नाम बदल करके नेफा कर दिया गया था 1954 में, नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी। और फिर 1987 में अरुणाचल प्रदेश जब प्रॉपर स्टेट में कन्वर्ट हुआ तब इसका नाम अरुणाचल प्रदेश कर दिया गया। तो कुल मिलाकर के देखा जाए तो ये एरिया इंटीग्रल रहा है इंडिया का, इंटीग्रल है और इंटीग्रल ही रहेगा, ये पॉइंट है। चाइना कितने ही मैप इशू कर दे, बस हमें अलर्ट रहना है कि चाइना जिस तरीके से मैप इशू करता है फिर अपनी तरफ से एग्रेशन दिखाता है, फॉरवर्ड पॉलिसी, या फिर चाइना जिस तरीके से एक, एक थोड़े थोड़े कदम बढ़ा करके आगे बढ़ता है, जिसमें वो क्या करता है, जिस, अ, अ, एक तरीके से मैं बताता हूँ आपको वो नाम, उस पॉलिसी को बोलते हैं सलामी स्लाइसिंग। कि क्या करता है चाइना, थोड़ा थोड़ा करके आगे बढ़ता रहता है और फिर एकदम से आगे आ जाएगा, लड़ाई कर लेगा और फिर पीछे हटने के नाम पर थोड़ा सा पीछे हटेगा और इतना एरिया कैप्चर कर लेगा, ठीक है। तो ये जो पॉलिसी है चाइना की, ये पहले से चलती आई है। अब देखो ये आर्टिकल की बात करें तो आर्टिकल लिखा है राम माधव जी ने, तो इनका ये कहना है कि चाइना की जो पॉलिसी है ना उसका पार्ट है डिसेप्शन, दैट मीन्स कि सामने वाले को धोखा देना, ठीक है। माओ ने भी यही किया था और उसी लाइन पर अभी चल रहा है चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, ठीक है। तो माओ ने जिस तरीके से अपनी, अ, कहते हैं ना कम्युनिस्ट रिजीम को स्टैब्लिश किया था चाइना में, उस कम्युनिस्ट रिजीम के टाइम पर हर तरीके से पूरी कोशिश की थी कि इंडिया में भी इसी तरीके से म, म, एक तरीके कम्युनिस्ट रिजीम है वो स्टैब्लिश किया जाए, और इंडिया के जो कम्युनिस्ट थे उनको सपोर्ट भी मिलता था माओ की तरफ से कि भाई जवाहरलाल नेहरू की सरकार को गिराओ, डेमोक्रेसी ख़त्म करो और इंडिया में भी कम्युनिज्म को इंट्रोड्यूस कर दो, ठीक है। इसमें एक पॉइंट ये भी आता है कि, अ, डॉक्टर बी आर अंबेडकर खुद भी कम्युनिज्म के सपोर्टर हुआ करते थे। उनके खुद के कई स्टेटमेंट्स ऐसे हैं जिनमें उन्होंने कहा कि मतलब डेमोक्रेसी जो है वो इंडिया के लिए अच्छी नहीं रहेगी क्योंकि गरीबी बहुत ज़्यादा है, गरीब देश में डेमोक्रेसी कैसे काम करेगी, डेमोक्रेसी तो वेस्टर्न जो डेवलप्ड वेस्ट है उसके लिए एप्लीकेबल होती है जहाँ पर एक इंडिविजुअल को वोट देते टाइम पता रहे कि मुझे किसको वोट देना है किसको नहीं। तो इस तरीके से भी कई बार कॉन्ट्राडिक्शन क्रिएट हो जाते हैं। अब पॉइंट यहाँ पर क्या आ रहा है कि इसका मतलब ये नहीं कि चाइना के साथ में उनके लिंक थे, इसका मतलब ये है कि उन्होंने इंडिया के लिए बेस्ट सूटेबल मेथड क्या बताया था जब उनसे पूछा गया, ठीक है। खैर पॉइंट हमारा यहाँ पर है ये कि चाइना की तरफ से पूरी कोशिशें की गई हैं इंडिया को डिस्टेबलाइज करने की, इंडिया में डेमोक्रेसी को ख़त्म करने की, ठीक है। अगर हम देखें तो अक्टूबर 1962 में फॉरवर्ड पॉलिसी के बेसिस पे माओ ने अपने एक्शन लेने शुरू कर दिए थे, पर हमारे यहाँ इतना अटेंशन नहीं दिया जा रहा था। बस ये था कि हिंदी चीनी भाई भाई, और एक ब्रिटिश डिप्लॉयड इंडिविजुअल भी थे उन्होंने अपनी तरफ से इस चीज़ के लिए बोल भी दिया था कि चाइना जो है वो एग्रेशन दिखा सकता है, और उस, उस टाइम पर हमारी सरकार ने उस ब्रिटिश ऑफिसर को क्रिटिसाइज और कर दिया कि बोला आप इस तरीके से चाइना के ऊपर हाथ उठाओ, उंगली उठाओगे तो गलत बात है, हम आपको यहाँ से हटा देंगे नहीं तो। पर वही चीज़ है, भुगतना हमें पड़ा। ठीक है जी। सेम लाइन पे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग है, वो चल रहे हैं, बोलने को तो बोल रहे हैं कि अभी मॉस्को में गए कि हम जो है वर्ल्ड ऑर्डर जो है वो इंटरनेशनल लॉज के बेसिस पे चलाने की बात कर रहे हैं, उनको गार्ड करेंगे, पर ये कंट्री ऐसे हैं जिन्होंने कभी नेबरिंग कंट्री की सॉवरेनिटी को कम, मतलब एक्सेप्ट ही नहीं किया। ठीक है, तो ये जो चीज़ है ये अभी भी देखने को मिल रही है। ओके, फिर अगर देखा जाए आगे रिसेंट हिस्ट्री की अगर बात करें तो चाइना की अगर बात करें तो चाइना में चाइनीज़ आर्मी है वो अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया में लास्ट टाइम अगर घुसी थी तो वो थी किंग डायनेस्टी का पीरियड, जब 1910 से 1912 के टाइम पे वो लोग आए थे। फिर उसके बाद में अगर और 1910-1912 के टाइम पे मैकमोहन लाइन तो बनी नहीं थी, उस टाइम पे खाम बोला जाता था इस रीजन को। खाम का मतलब आज के टाइम पे मैकमोहन लाइन जो कि सेपरेट करती है चाइना और इंडिया को अरुणाचल प्रदेश वाले एरिया में, तो मैकमोहन, ठीक है। तो इस तरीके से क्या हो गया कि बोला एक्सेस जो है अरुणाचल प्रदेश की तरफ चाइनीज़ का या तिब्बतन्स का वो इतना फ्रीक्वेंट नहीं है। और ये मैंने आपको बता ही दिया कि ज़्यादातर जो एक्सेस है वो किसके थ्रू होता है या हुआ है, वो सिक्किम के थ्रू हुआ है। तो अरुणाचल को आप कैसे अपना पार्ट बता सकते हो अगर हिस्टोरिकली भी देखा जाए तो, जबकि 100 साल से भी ज़्यादा का टाइम हो गया उधर आपकी एक्सेस हुए। ठीक है, फिर बात अगर करी जाए आगे, आ, मतलब उधर किंग डायनेस्टी के थ्रू हुआ करता था, बाकी तिब्बतन जो है वो भी इतना तिब्बत के साथ, तिब्बतन है वो भी अरुणाचल को अपना खुद का पार्ट क्लेम नहीं करते हैं। कारण क्या है कि जब ब्रिटिश गवर्नमेंट यहाँ ब्रिटिश रूल इंडिया पे चल रहा था तो उस टाइम पर शिमला एग्रीमेंट हुआ था, और शिमला एग्रीमेंट में ये बाईपार्टाइट मीटिंग थी। इसमें देखो दो पार्टीज में, एक तो ब्रिटिश स्टैब्लिशमेंट जो इंडिया में रूल कर रहा था वो, और दूसरा तिब्बतन गवर्नमेंट, इनके बीच में 1914 में एग्रीमेंट हुआ था और अल्टीमेटली उसके बेसिस पे मैकमोहन लाइन है वो ड्रॉ हुई थी। तो तिब्बत ने भी अपनी तरफ से तवांग वाला जो रीजन है, तवांग का मतलब हो गया कौन सा, ये अरुणाचल प्रदेश का जो सेक्शन में बोल रहा था कि ये आपका चाइना के पास है, मतलब चाइना जो क्लेम कर रहा है कि ये हमारा है, वो पोर्शन मैकमोहन लाइन के साउथ में, इसका मतलब वो इंडिया का पार्ट है। ठीक है, तो तिब्बतन गवर्नमेंट ने जो एक्सेप्ट कर लिया और तिब्बत को आप एनेक्स कर चुके हो, तो तिब्बत के अकॉर्डिंग आप कैसे कह सकते हो कि हाँ जी मैकमोहन लाइन को हम नहीं मानते हैं और मैकमोहन लाइन के साउथ में जो पोर्शन है वो साउथ सदर्न तिब्बत है और उसको हम लेंगे। तो इस तरीके से चाइना क्या करता है कि तिब्बतन टेरिटरी को तो एनेक्स ऑलरेडी कर चुका है और उसके बाद में और अपनी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी को कंटिन्यू करना चाह रहा है। ठीक है, चाइना क्या कहता है मैकमोहन लाइन के लिए, बोले ये तो कॉलोनियल इम्पोजिशन है। ठीक है, रियलिटी तो कुछ और ही है। ठीक है, शिमला एग्रीमेंट में ब्रिटिश सिस्टम के साथ में, ब्रिटिश स्टैब्लिशमेंट के साथ में किसने एंगेज किया, तिब्बतन गवर्नमेंट ने, और चाइना ने तिब्बतन गवर्नमेंट को कोलैप्स कर दिया और वहां पर अपना रूल चला रहा अभी। ठीक है, तो इस बेसिस पर ही ये चाहता है चाइना कि अपने हाथ में लग जाए अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, और वैसे देखी जाए तो मैकमोहन लाइन जब ड्रॉ की गई थी तो उसमें एकदम प्रॉपर ज्योग्राफिकल फीचर्स को फॉलो किया गया था, जैसे माउंटेनस पीक्स, वाटर शेड कि दो रिवर्स को डिवाइड कर, दो रिवर के रिजीम को डिवाइड करने वाला एरिया, उस तरीके से एकदम प्रॉपर मैनर में डिमार्केशन किया गया। ठीक है, और अरुणाचल प्रदेश को भी अगर हम सेपरेशन के हिसाब से देखें तो असम प्लेन्स से हिल्स जहाँ से स्टार्ट हो जाती है वहाँ से अरुणाचल प्रदेश चालू हो जाता है। तो मतलब प्रॉपर मैनर में डिमार्केशन किया गया था मैकमोहन लाइन का। ठीक है, पर उसके बावजूद चाइना जो है वो अपनी जो फॉरवर्ड पॉलिसी है या सलामी स्लाइसिंग पॉलिसी है उससे पीछे नहीं हट रहा है, या फिर कार्टोग्राफिक डिसीव है या डिसेप्शन है उसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं चाहता, जिससे कि अपने हिसाब से यूनिलैटरली मैप इशू करता है और इंडिया की टेरिटरीज को खुद की टेरिटरी बता करके और फिर कोशिशें अटकलें लगाता रहता है कि कैसे भी करके अब हम हाथ से निकलवाएं इंडिया के। पर सही बात तो ये है कि 1900 से लेकर अभी तक चाइना का जो इन्फ्लुएंस है या फिर चाइना जिस तरीके से अभी क्लेम कर रहा है उसकी कोई एविडेंसेस नहीं मिलते हैं, क्योंकि इंडिया की तो बॉर्डर तिब्बत से शेयर होती थी, पर तिब्बत एक बफर स्टेट का काम भी किया करता था चाइना और इंडिया के बीच में, पर तिब्बत को एनेक्स करने के बाद में अब चाइना सीधा बॉर्डर शेयर करता है इंडिया के साथ। ये जो पॉलिसी है फॉरवर्ड पॉलिसी, जिसमें पहले मैप इशू करना, ये सारे काम ये 1962 के टाइम पे भी हुए थे, पर उस टाइम पर इतना ज़्यादा अटेंशन नहीं दिया गया था और चाइनीज आर्मी फिर बाद में अटैक करती करती अंदर तक आ गई थी। वो बात अलग है कि चाइना की आर्मी जब अरुणाचल प्रदेश के अंदर नेफा बोलते थे ना उस टाइम पे, नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी, उसमें एंटर हो गए थे और वहाँ के लोगों को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे कि हाँ भाई आप चाइना के साथ लगते हो, Chinese racial point of view से भी देखो तो आप हमारे साथ ज़्यादा जुड़े हुए ना कि इंडिया के साथ में। पर अरुणाचल प्रदेश या फिर उस टाइम पर नेफा नाम से जानी जाती थी ये टेरिटरी, वहाँ के लोगों ने बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं किया। ठीक है, ये थी कि चाइना की गवर्नमेंट ने एक अपनी तरफ से स्ट्रिक्ट गाइडलाइन इशू कर रखी थी कि चाइनीज आर्मी अरुणाचल के लोकल्स को बिल्कुल परेशान नहीं करेगी। ठीक है ना, तो उस केस में फिर अरुणाचल प्रदेश के लोगों ने डिसाइड किया कि जी हम तो रहेंगे तो इंडिया के साथ ही। 49 डेज तक अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी चाइनीज आर्मी ने। तो इस तरीके से जब लोगों ने ही अपनी तरफ से एक्सेप्टेंस दे रखी है, टेरिटरी ऑलरेडी इंडिया के पास में एग्रीमेंट्स हो रखे हैं, तो चाइना अगर क्लेम करे तो उसको इंडिया ना तो मानता है ना कभी मानेगा। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश का जो एरिया चाइना क्लेम करता है ना उसको जेंगनैम बोलता है, जेंगनाम या साउथ तिब्बत जिसको हम बोल सकते हैं, सेंगनैम भी बोल सकते हैं, जेंगनी सेंगनैम शायद, ठीक है, चाइनीज वर्ड है ये। तो इस तरीके से चाइना लगातार इसकी रिपीटेड क्लेम करता रहता है टेरिटरी हमारी है, हमारी है, पर इंडिया इस चीज़ को डिसमिस करता है। अरुणाचल प्रदेश है, था और हमेशा से हमेशा इंटीग्रल पार्ट रहेगा, इनएलिनेबल पार्ट रहेगा इंडिया का, कोई उससे छीन नहीं सकता। बस हमें तो अलर्ट रहना है। और ये जो चाइना अपनी तरफ से टैक्टिक्स चलाता रहता है ना कार्टोग्राफिक डिसिप्शन की, कि हाँ जी मैप रिलीज कर दिया और अपनी तरफ से नैरेटिव क्रिएट करने का, बोलो उससे हमें बिल्कुल भी धोखे में नहीं आना है, क्योंकि 1962 में ऑलरेडी चाइना हमारी बहुत बड़ी टेरिटरी अक्साई चिन वाले एरिया को कैप्चर कर चुका है, ठीक है, तो हम ये गलती अब नहीं कर सकते। तो ये आर्टिकल था। और India-China Border Dispute को लेकर के एक मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप एक बार वो भी ज़रूर देख लेना। डिस्कशन यही खत्म है। Thank you very much.